नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel GS point Ashish में। आज हम पढ़ते हैं असहयोग आंदोलन 1920 से 1922 ईस्वी। गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन की शुरुआत 1 अगस्त 1920 ईस्वी को किया गया था। इस आंदोलन का प्रस्ताव गांधी जी द्वारा कलकत्ता अधिवेशन जो कि 1920 में हुआ था में पेश किया गया था। इस प्रस्ताव का विरोध एनी बेसेंट, मदन मोहन मालवीय, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, बिपिन चंद्र पाल, चितरंजन दास, मोहम्मद अली जिन्ना इत्यादि ने किया था, लेकिन अली बंधुओं तथा मोतीलाल नेहरू के समर्थन से यह प्रस्ताव स्वीकार कर लिया गया और यहीं से गांधी युग की शुरुआत भी होती है। दिसंबर 1920 के नागपुर अधिवेशन में गांधी जी ने कांग्रेस के पुराने लक्ष्य अंग्रेजी शासन के अंतर्गत स्वशासन के स्थान पर स्वराज को नया लक्ष्य घोषित किया। असहयोग आंदोलन के कार्यक्रम: विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया गया, सरकारी तथा अर्ध सरकारी उत्सवों का बहिष्कार किया गया, वकीलों द्वारा ब्रिटिश न्याय व्यवस्था का बहिष्कार किया गया, सरकारी स्कूल कॉलेजों का बहिष्कार किया गया, सरकारी उपाधियों का भी बहिष्कार किया गया। असहयोग आंदोलन के रचनात्मक कार्य: स्वदेशी का प्रचार प्रसार किया गया, राष्ट्रीय विद्यालयों की स्थापना किया गया तथा पंचायती अदालतों की स्थापना की गई। हिंदू मुस्लिम एकता बढ़ाई गई, छुआछूत यानी कि अस्पृश्यता का अंत किया गया, चरखा खादी जैसी वस्तुओं को ही बढ़ावा मिला। आंदोलन का प्रसार: गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन शुरू करने से पहले ही केसर हिंद की उपाधि वापस कर दिया गया। जमनालाल बजाज द्वारा राय बहादुर की उपाधि वापस कर दी गई। आंदोलन की शुरुआत 1 अगस्त 1920 ईस्वी को हुआ था और इसी दिन तिलक की मृत्यु भी हुई थी। इस आंदोलन को पश्चिमी भारत, उत्तरी भारत एवं बंगाल में अत्यधिक सफलता मिली। शिक्षण संस्थाओं का सर्वाधिक बहिष्कार बंगाल में हुआ। काशी विद्यापीठ, बिहार विद्यापीठ, गुजरात विद्यापीठ, महाराष्ट्र विद्यापीठ, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय इत्यादि की स्थापना हुई। सुभाष चंद्र बोस नेशनल कॉलेज कलकत्ता के प्रधानाचार्य बनाए गए। विदेशी कपड़ों का सर्वाधिक बहिष्कार किया गया, जो कि सर्वाधिक सफल रहा। दिसंबर 1921 ईस्वी के कांग्रेस के अहमदाबाद अधिवेशन में आंदोलन को तेज करने का निर्णय लिया गया तथा साथ ही सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने की अनुमति भी प्रदान कर ली गई। फरवरी 1922 में गांधी जी वायसराय को एक पत्र लिखकर धमकी दिया कि यदि एक हफ्ते के अंदर सरकार उत्पीड़नकारी नीतियां वापस नहीं लेती है तो सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू होगा। गांधी जी द्वारा वायसराय को दी गई धमकी की समय सीमा पूरा होने से पहले ही उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले स्थित में गोरख गोरखपुर जिले में स्थित चौरी चौरा नामक स्थान पर 5 फरवरी 1922 ईस्वी को एक घटना हो गई, जिसे हम चौरी चौरा कांड के नाम से जानते हैं।
पाँच फरवरी 1922 को गोरखपुर के चौरी चौरा नामक स्थान पर पुलिस ने एक राजनीतिक जुलूस पर गोलीबारी कर दी, गोलीबारी कर दी। परिणाम स्वरूप जनता ने पुलिस थाने पर हमला कर दिया। इस घटना के बाद गांधी जी दुखी होकर शीघ्र ही असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया। धन्यवाद दोस्तों।